तो आज की रेसिपी है चिकन करी जो पॉजी स्टानług होता है भाहरनी आने पॉजी यह पहले खाना बनाया है उनका जो मेस होता है उन में खाना बनाते थे यह खड़े मसाले इनको ने डा़र दिये और भीहा खड़े मसाले में क्या- क्या बता क्या बताऊं Git तेज पस्ता दल चीन कर्णों को है यह थी है किता है यह कर दोसको स्ऱश pasti रूपता है कि प्रेज पत्तन नहां नो में सब्रेकर एक बार नहें कि कि आ मैं इस घ्लिपोरे आपको कंद दुबारा डिक द खाजिता हूं है मोटी छोपी कि यह जोड़ा थे पत्ता प्रेट स्पिता हैं नॉंग एक है और तक भूनें गे लुदिन हो तक बूनेंगे उसके बाद गोड़नां रिखी देखो आगे जो चीज़े बाद ने देख दो डालने जारे है चिकन और कितना भी है यहाई दाल दो और प्याज देख लो प्याज आपने ज्यादा ब्राउन नी करना है तो कासा ब्राउन करना है फिर भी दो मिनिट लगे हूंगे इसको पकाने में प्याज को दो से तीन मिनिट आपने प्याज पकाने प्याज का कलर देख लो बाईटी है ब्राउन नी है उसके बाद आपको इ इस तरीके से बनाया जाता है जो आर्मी स्टाइल चिकन करी होती है वो रेसिपी है यह तो भीया इसको कितनी देर तक पकाएंगे अब पच्चीज मिनटे इसको भीया ऐसी पकान है बिना किसी मसालो के अच्छा ठीक है अब देखते जाओ भीया इसमें क्या-क्या डाल रहे है अध्रक पेस यह बिया डाला है अध्रक पेस यह कितना होगा भीया इसमें डाल दिया अध्रक का पेस तो ग्राम लेस्न का पेस यह कहरे है लेस्न थोड़ा ज़ादा भी हो जाए 100-500 ग्राम तो प्रोग्रम लिए हरी मिल्स डाल दी 50 ग्राम सारा पहली कि रखा वा है में आप पहलो कि पीच के रखा है तो आप इसमें डाल रहे हैं देहँमेट झाल हो 50 ग्राम हो जाल है 40 ग्राम होो तरह निए यहां पर देहँमेट की देहली है 4-50 ग्राम तो यह देख लो बीच बीच में आपको इसको इस तरीके से चलाते रहना है इस तरीके से ताकि नीचे चिपके ना जले ना वो और यहां बगल में बन रहा है खरोडे का शूप वो उबालने के लिए रखावा है यहां पर 500 ग्राम दही तो बहिए भी इसमें डाल रहे हैं दह अब इसको दुबारा चलाएंगे अब भी इसको ऐसी पकाएंगे 20-25 मिनट तर अब यह ऐसी पकेगा 20-25 मिनट तक कुछ नहीं डालना ना इसमें भी अभी मीडियम आच में आपको इसको ऐसी पकाना है 20-25 मिनट तर उसके बाद जो भी चीज़े डालेंगे वो हम आगे दे तो इसमें डालेंगे नमक नमक किना होगा 20-25 मिनट तक आप तेस्ट के इसाफते देखना जितना आपको अच्छा लगता है उतना आप नमक रच सकते हो भी आपे 120 ग्राम नमक डालेंगे और भी कुछ दल रहा भी है इसमेंगे 30-40 ग्राम यहां पर दालेंगे तीस से 40 ग् पर बूज दालेंगे जिए अब इसमें डाल है दनिया पाऊडर है यह कितना है बीया 40 ग्राम भी है नहीं यहां पर टाला है दनिया पाऊडर अब बहिया इसमें डाल है केचन किंग मसाला किचन किंग नहीं है चिकन मसाला है किचन तो यहां पर बिया डाल रहे हैं M.D.H का चिकन मसाला यह देख लो यह कितना होगा बिया 50 ग्राम बिया यहां पर डाला है किचन चिकन मसाला अब इसको मिलाएंगे अक्षए से कि कि कितनी देर में पकने वाला है कि अच्छा दस मिनट इसमें और लगेंगे इसके बीच में अगर कुछ जालते हैं तो मैं आपको बाद में दिखाते हूँ वैज़े तो खुजबू बहुत ही बढ़िया आ रही है लेकिन फिर भी इसमें कुछ डालेंगे आगे कुछ एट करेंगे तो आगे देखते हैं तो अब भी इसमें डाल रहें टमाटर की कतिंग देख लो जितनी बारीक आप कर्षो को ना उतनी बारीक करनी है तो अधे किलो टमाटर डाल आ है वह भी आखरी में मतलबम जब दस मिनिट हो ना थुम्क्ने के लिए अधिimeं टमाटर अब 3,30respetto कर देना है तो चलिए पक ने देते हैं इसको 10 मिनिट तक 10-15 मिनिट तक उसके बीच में अगर कुछ डालेंगे तो आगे देखते हैं तो यह देख लो अब यहां चिकन में बिया पानी डाल रहे हैं डाल दो बिया पानी और बिया पानी का क्या है मतलब जितना ग्रेवी आपको चीए उतना पानी डाल दो तो अभी कितना डालोगे भी आप इसमें डालोगे मैं 700 ग्राम करीश चार किलो में 700 ग्राम के आसपास पानी डाल रहे हैं बाकि आपके उपर है अगर आपको ग्रेवी जाधा चीए तो आप जाधा भी डाल सकते हो उस हिसाब से मसाले भी थोड़े बड़ा कम कर देना जैस कडना डालें? 30 ग्राम, यह खंशा हमेसा अलिकाई ग्राइख बरना जाता है गरम हमेशा तो ऐसका आपकरी बला से तक देट campaigns तर के में 50 ग्राम कमक कजूने हो आपने मिला देना है ताकि इसका कलर बहुत बढ़ी आ जाए और खाने में क्रीमी टेस्ट है परसे इसको सजा दिया हरे धनिये से इसके बिना हर चीज अदूरी है तो यह देख लो यहाँ पर हरे धनिये से इसको सजा दिया है इसके बिना हर चीज अदूरी है तो हमारा तो यह आर्मी स्टाइल में बनके रेड़ी है आप भी घर में बनाना आपको कैसा लगा आई यह आपको वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई है तो फ्लीज लाइक करना शेर करना सब्सक्राइब करना मिलते हैं नेक्स वीडियो में thank you so much